हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. यार आज का अभी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ ये है आपके पार्टनर की फीलिंग्स आपके लिए, उनके दिल में क्या है जो आपसे कहना चाहते हैं, ठीक है। तो चलिए बिल्कुल रिलैक्स हो जाइए और अपने पर्सन के बारे में सोचिए। अगर आप कांटेक्ट में हो या नो कांटेक्ट में हो, सबके लिए है। उनके दिल में क्या है जो आपसे कहना चाहते हैं और उनकी करंट फीलिंग्स क्या है और क्या एक्शन को लेकर वो सोच रहे हैं। कलेक्टिव रीडिंग है और सारे साइन के लोग देख सकते हैं। मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सभी के लिए है। किसी ने कमेंट में लिखा था, किसी ने कमेंट में लिखा था गाना मत गाओ यार। डियर, गाना गाना मैं नहीं गाती हूँ, चैनलिंग होती है, ठीक है। एनर्जी के अनुसार गाना चैनलिंग होती है तभी मैं गाती हूँ, नहीं तो मैं अजब अजाब करती हूँ। और जो मेरे यूनिवर्स की तरफ से आप सब के लिए जो चैनलिंग मैसेज आएगा, सॉन्ग आएगा, वो मैं तो करूँगी और गाऊँगी। वो मैं करूँगी भी, गाइड भी करूँगी और गाऊँगी भी, क्योंकि ये मैं नहीं करती हूँ, ये चैनलिंग होती है तो मुझे वो करना होता है, गाना होता है, आप लोग को बताना होता है, चाहे वो गाना हो या मैसेज हो या गाइडेंस हो, ठीक है। वो मैं कंट्रोल नहीं कर सकती, ठीक है। तो वो मैं अगर आएगा वो सॉन्ग तो मैं गाऊंगी, ठीक है। और गाइडेंस जो देना होगा यूनिवर्स कहेंगे मैं वो दूंगी, ठीक है। आपको लेना है लीजिए और नहीं लेना उसको छोड़ दीजिए, स्किप कीजिए, ठीक है। लेकिन जो मुझे मैसेज आएगा मैं वो दूंगी और वो गाऊंगी, ठीक है। गाना एक ऐसी हीलिंग है जो आप रोते हो तो सपोर्ट मिलता है, हंसते हो तो सपोर्ट मिलता है, याद आती है किसी की तो सपोर्ट मिलता है, सेलिब्रेट करते हो तब गाना आपको सपोर्ट करता है। गाना जैसी हीलिंग शायद किसी चीज़ में नहीं है। मेडिटेशन की बात अलग है, लेकिन हम हर इंसान भक्ति सॉन्ग हो या रोमांस वाली हो या फिर सैड सॉन्ग हो, कुछ भी हो, हम लोग गाते हैं, इंजॉय करते हैं। डांस करना हो तो भी म्यूजिक ऐसा बजाते हैं जहां हम लोग डांस भी करते हैं, है ना। तो गाना ऐसी हीलिंग जो आपको हर वक्त गाइड करती है, सपोर्ट करती है। चाहे आप जिस एनर्जी में आप रो रहे हो तो आप सैड सॉन्ग सुनोगे, अगर इंजॉय कर रहे हो तो आप डांस वाला म्यूजिक सुनोगे, ठीक है। मैरिज कमिटमेंट बात चल रही है तो डिस्को डांस भी करोगे। बहुत तरह के गाने बनते हैं, ठीक है। इसीलिए जो चैनलिंग होती है मैं गा देती हूँ, ठीक है। वो भी करंट एनर्जी जो एनर्जी वाइब्रेशन करती है उसके अनुसार।
किसी ने लिखा था, गाना मत गाओ यार। मैं तो गाऊँगी क्योंकि इसलिए गाऊँगी कि वो मैसेज आता है। मैं आप तक तो मैसेज पहुंचाऊँगी। अब आप उनको लें या ना ले बाबू, ये मैं नहीं जानती। ये आपकी इच्छा है। मैं बार बार बोलती हूँ, जो आपसे रेजोनेट होता है, उतना रखिए, बाकी को जाने दीजिए ना। क्या कहना चाहते हैं करेंट सिचुएशन में? गाइडेंस साइलेंस मैं एक, आप जो कुछ व्यूअर्स आप उनको, कुछ व्यूअर्स की एनर्जी मैं पिक कर पा रही हूँ। कि यहाँ पे कुछ व्यूअर्स जो हैं, आप उनको इतना प्यार करते हो, जो मुझे चैनलिंग हो रही है, ये जो होता है ना, दुनिया में सबसे प्यारा वही इंसान आपको लगा था, लेकिन आपने ऐसा नहीं सोचा था कि वो आपके साथ ऐसा करेगा या करेगी। तू ही मेरी मंजिल, तू ही सहारा, दिल के मेहमान। ओ माय गॉड सेलिब्रेशन देखो सेलिब्रेशन जब रहते हो, झूम झूम को गाते हो तो बहुत अच्छा फील होता है। I am a disco dancer होता है ना साइलेंस रहते हो, तेरी याद आ रही है। वो तो हुआ ना तो साइलेंस में क्या हो गया, तेरी याद आ रही है सेलिब्रेशन में झूम झूम कर नाचोगे, गाओगे, बहुत तरह के होते हैं। तो गाना इस, ये जो हीलिंग है, जिस तरह से सपोर्ट करता है, इस मतलब जो सिंगिंग भी करता है, वो बहुत बड़ा हीलर है। हमारी Lata di love you so much my Lata di love you so much जहाँ है, जैसे भी हैं, उनकी ब्लेसिंग्स है। तो लता दी मेरी कोयल, कोकिला दी, ठीक है? वो कितनी अच्छी सिंगर थी, उनका क्या लाइफ था? बहुत कुछ है, इतना मैं नहीं यहाँ शेयर कर सकती बट मैं उनको कोटि कोटि नमन करती हूँ। हमारी गुरु आज वो खुद एक एंजल हैं, ठीक है? तो सबसे बड़ा हीलर देखिए डॉक्टर है, वकील है, सिंगर है। सिंगर का देखिए सिंगिंग जो होती है, बारीकी से आप सुनिए ना कि उसके गाने में कितने टोन होते हैं, कितना बड़ा हीलर वो होता है जो सिंगर है, ठीक है। बॉटम द डेक से द फूल. अब आपकी तरफ से जो गाइडेंस मैं देना चाहूंगी, आपकी जो एनर्जी मैं पिक कर पा रही हूँ, उसकी सिंगिंग आ रही है, जो आप उनसे प्यार करते हो आपकी तरफ से, ये उनकी तरफ से नहीं है, आप उनको याद कर रहे हो, आप उनको अगर मिस कर रहे हो तो आपके लिए गाना है जो आपके दिल जो कह रहा है, जो आपकी अंतरात्मा कह रही है, ये गाना है। दिल के अरमां तेरे चले जाने से तो दोबारा साहिबा साहिबा। तो ये गाना आपके, आपकी रूह से निकल रही है, आप इतना उन्हें प्यार करते हो। दुनिया में कोई नहीं प्यारा जितना प्यारा वो इंसान आपके लिए है, था भी है भी, बट सिचुएशन के अनुसार वो थोड़ा सा, हम्म, थोड़ा सा आप डिस्टर्ब हो सकते हो। तो देखिए बाबू, मैं हर तरह से आप लोगों को गाइड करती हूँ, मोटिवेट करती हूँ, एनर्जी चेक करती हूँ, डिटेल्स एकदम जो बारीकी होती है मैं वो ट्रुथ बोलती हूँ, ठीक है। यहाँ ट्रुथ निकलती है, कोई बनावटी नहीं निकलती है, ठीक है। ये कर्म है और विश्वास ये मेरा धर्म है। जब तक हूँ कर रही हूँ, करूंगी, आगे मेरे प्रभु की मर्जी, आगे क्या होगा वो सिर्फ वो जानते हैं। क्या मेरी मंजिल तू ही सहारा दिल के, तेरे चले जाने से साहिबा साहिबा। विश्वास कीजिए बेटा, जो विश्वास में शक्ति है ना, विश्वास कौन है? वो है। विश्वास कौन है? आप हैं। विश्वास कौन है? यूनिवर्स है। सब आपके अंदर है, किसी और के पास नहीं है, सिर्फ वो आपके पास है। अगर शक्ति के साथ आप कोई चीज मैनिफेस्ट करते हो, अगर वो मैनिफेस्ट नहीं हुई तो ब्रह्मांड की शक्ति, मैं क्या उनको बोलूं कि जो जितनी ताकत है उनमें, सिर्फ आप खुद को बदलो, उसके बाद देखो आप हर कुछ क्रिएट कर सकते हो। आ रहे हैं, ठीक है, द फुल की एनर्जी में है, लेकिन परेशान दिखाई दे रहे हैं, प्लान करें, आपसे कहना चाहते हैं, बस दीदी की बात मानो, सेल्फ लव करो, सेल्फ हीलिंग करो, प्यार है वो मिलेगा, सबकी अपनी डिवाइनिंग टाइम होती है, गुस्सा मत करो। हाँ, उसने दिल तोड़ा होगा, इसलिए तोड़ा है कि प्रोसेस है, आपको खुद को बदलने के लिए आपको कुछ बड़ा चीज अचीव करना है, इसलिए गॉड ने आपको कुछ दिया है। अगर सेपरेशन दिया उसको रिसीव कीजिए, सेपरेशन ही आपको लाइफ को चेंज करेगा। और सेपरेशन अगर मिला है तो आप यूं ही आम सोल नहीं हो। अगर कोई आपको ट्रिगर कर रहा है तो आम सोल नहीं हो, आप उनके बच्चे हो। हार कभी मत मानना, हार के बाद जीत होती है, बट हार कभी मत मानना, मैं यही कहना चाहूंगी। इसलिए आप देख सकते हो कि मैं प्रॉपर ढंग से आप लोग को मोटिवेट करती हूँ, एनर्जी चेक करती हूँ, प्रॉपर मैं गाइडेंस और आप लोग की एनर्जी चेक करती हूँ, ठीक है। देखिए द फूल भी आया है, यहाँ पे द फूल की एनर्जी आ गया है, दो दो द फूल की एनर्जी आया है ना। और मैं कार्ड लेती हूँ, है ना, अभी देखती हूँ।
The fool है, <clears throat> मिस कर रहे हैं आपको, आपके साथ न्याय करेंगे, जो कार्ड आ रहा है उसके अनुसार आपके साथ ये न्याय करने वाले हैं, ठीक है। और ये पर्सन को पेन हो रहा है, ठीक है, लक सपोर्ट कर रहा है, प्रेशर कम होने वाला है, ये आपके लिए फाइट भी करने वाले हैं, चाहे वो जो भी हो, ठीक है, ये फाइट करने वाले हैं। और मुझे लग रहा है, देखिए डियर, बहुत डीपली सोच रहे हैं डिसीजन लेने के लिए, लेकिन इस वक्त स्ट्रांग मन में डिसीजन लेना चाह रहे हैं, डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। द लवर्स की एनर्जी, इंटीग्रेशन की एनर्जी, बहुत खूबसूरत एनर्जी। अब इतना कार्ड क्लियर आ गया है तो आप समझ सकते हो बाबू कि क्या हो सकता है। अपने माइंड को डिस्टर्ब मत कीजिए, अच्छे अच्छे गाने सुनिए, जपा जाप कीजिए, ग्रेटिट्यूड शो कीजिए, कनेक्ट रहिए, ताकि आपके अंदर जो ऑरा स्ट्रांग होगा ना, आपकी हीलिंग होएगी ना, उस वक्त आपके पार्टनर आपकी तरफ प्रॉपर ढंग से गाइडेंस देंगे। लेकिन अगर आप गुस्सा कर रहे हो, फाइट कर रहे हो, वो चीज़ साइकिल होती है, वो रिपीट होती है बार बार, ठीक है, ठीक है। देखिए गाइडेंस, साइलेंस, सेलिब्रेशन, माइंड। अब देखिए ये पर्सन की एनर्जी है आपकी तरफ बढ़नी, अभी साइलेंस है, बिल्कुल चुप है, खामोश है, अब बहुत स्ट्रांग यहाँ पे आपको ये मिस कर रहे हैं, लेकिन ये मिस तो जरूर कर रहे हैं, इस रिश्ते को ये कैसे भुला सकते हैं जो एक दूसरे के लिए बने हो। एक दूसरे से इतना कनेक्शन स्ट्रांग है, आप दो कार्ड देख सकते हो, ये दोनों जो कनेक्शन दिखा रहा है, आप दोनों का रिश्ता भगवान तो कभी नहीं तोड़ सकता। हाँ, ये थ्री डी दुनिया में है, लोग आपके पीछे पड़ेंगे, ट्रिगर करेंगे, तोड़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन हार मानोगे तो ये ठीक नहीं है बाबू। तो ये देखिए दो कार्ड है जो कि आपका सोल उनका सोल एक ही है, ठीक है। तो रीयूनियन होने वाली तो यहाँ पे आप दिखा रहा है द फुल के दो दो कार्ड निकल चुके हैं, तो ये आ रहे हैं। लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहूंगी, किसी प्रकार का ट्रिगर, किसी प्रकार का टावर उनके लाइफ में, जहां आपके पार्टनर कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है डियर, आप या आपके पर्सन किसी से गाइडेंस ले रहे हो, उससे आप अपने आप को फॉलो कर रहे हो, या फिर इस रिश्ते को लेकर, मैरिज को लेकर, फ्यूचर को लेकर कहीं ना कहीं आपके पार्टनर किसी से गाइडेंस भी लेते हुए नजर आ रहे हैं। हो सकता है इनके लाइफ में दो चॉइस हो, जिन्हें जहां पे एक को चुनना पड़े, पहली बात। लेकिन ये पर्सन आपको भुला नहीं पा रहे क्योंकि ये रिश्ता अनमोल है, खास है। आप उनके लिए कितना अनमोल हो, ये दो कार्ड बता रहा है। ये जितना ये डिस्टर्ब, अगर आपका ट्रू लव नहीं होता, अगर ये फेक लव होता, तो ये क्या माइंड डिस्टर्ब होता, ये कंफ्यूज होता, ये दुखी होता, रिग्रेट फील करता नहीं होता। अगर ये प्रॉपर कार्मिक होता, फेक होता, ट्रिगर करने वाला होता, तो ये कभी रिग्रेट की एनर्जी में नहीं आता, डिस्टर्ब नहीं होता और बार बार इनके लाइफ में टावर मोमेंट नहीं आता। अब कहा जाए कि सोलमेट या ट्विन या फिर आप एक दूसरे के काउंटर पार्ट हो, तो ये क्यों बार बार इनके साथ ऐसा हो रहा है? क्योंकि एक दूसरे को सोल को, ए, एक ही सोल हो, दो, एक दूसरे को जो अलग किया गया है, एक दूसरे को जोड़ने के लिए, लेकिन कुछ ऑब्स्टिकल, कुछ परेशानियां आ रही हैं, ठीक है। और ये पर्सन आपको भुला नहीं पा रहे, ना ही आप भुला पा रहे हो, मतलब आप एक दूसरे के लिए तड़प रहे हो। देखा जाए तो आप दोनों टेलीपैथी स्ट्रॉन्ग कनेक्टेड हो, जो आप सोचते हो ये भी सोचते हैं, जो ये सोचते हैं आप भी सोचते हो, तो कभी-कभी आप मिरर भी करते हो, लेकिन सोल एक ही है, समझ रहे हैं। लेकिन ये पर्सन शायद आपसे अब दूर नहीं रह पाएँगे, क्योंकि ये अब द फुल की एनर्जी में होता है ना, जब डिस्टर्ब होता है इंसान तो भैया दुनिया जाए तेल लेने, मुझे जाना अपने प्यार से मिलने, दुनिया जाए तेल लेने, मुझे मिलना, मिलने जाना अपने प्यार से, बस ये एनर्जी आपके पार्टनर की। लेकिन ये आपको कहीं ना कहीं अपना पार्टनर समझ रहे हैं या फ्यूचर पार्टनर बनाना चाहते हैं और ये आपके लिए पैशनेट फील कर रहे हैं। इनको ये एहसास है कि आप मेरे लिए खूबसूरत सोल हो, खूबसूरत पार्टनर हो, और ये थोड़ा कंफ्यूज हैं क्योंकि ये इस वक्त गाइडेंस लेते हुए नजर आ रहे हैं, या इन्होंने किसी से गाइडेंस लिया है या आपने किसी से गाइडेंस लिया है। ये पर्सन रिग्रेट की एनर्जी में मैं क्या करूं, लेकिन फिर भी इनकी चाह है कि वो आपसे मिले, बात करे, एक बार आप एक दूसरे को समझे जाने, ठीक है, क्योंकि आपके खिलाफ साजिश भी हो रही है, ठीक है, आपके साथ, आपके पार्टनर के साथ लीगल इशू की बातें भी चल रही है, या ये लीगल इशू से किसी प्रकार से गुजर भी रहे हैं, लेकिन ये पर्सन चाह कर भी आपसे दूर नहीं जा पा रहे, क्योंकि दुनिया तो लाख चाहेगी, दुनिया तो लाख चाहेगी आपको तोड़ने की, लेकिन गॉड यूनिवर्स कह रहे हैं कि तुझे एक दूसरे से जुदा होने नहीं देंगे। हाँ, अगर इनकी मैरिज हो चुकी है, पहले से मैरिड है, तो वो कार्मिक कनेक्शन हो सकता है, उनका भी पास्ट लाइफ कनेक्शन होता है, जब तक उनका कार्मिक साइकिल वो चलेगा, जिस दिन रिलीज होगा आप दोनों एक हो जाओगे। तो देखिए, सबकी अपनी अपनी लाइफ की सिचुएशन है, क्या है नहीं आप लोग बखूबी समझते हो, कौन आया है क्यों आया है। ये रिश्ता खास होता है क्योंकि आपको यूनिवर्स कुछ देना चाहते हैं। इस रिश्ते की अहमियत सोसाइटी, समाज, इमेज, पार्टनर और उनकी फैमिली और आपके पेरेंट्स या आपके रिलेटिव समझे। तब तक थोड़ा बैलेंस, थोड़ा अपने पर फोकस, थोड़ा सेल्फ लव, थोड़ा स्पिरिचुअल ग्रोथ और जितना आप अजपा जाप करें। तो बहुत सारे व्यूवर्स देखिए, मुझे लग रहा है किसी प्रकार का टावर आ रहा है या टावर आया है, लेकिन ये पर्सन साइलेंस है, ये गाइडेंस लें कि इनके लाइफ में ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों आपको पा कर भी पूरी तरह नहीं पा रहे हैं, क्यों इनके दिमाग में इतना कंफ्यूजन है, क्यों इनके दो रास्ते हैं, क्यों इनको दो में एक ही को चुनना पड़ रहा है। बहुत सारे सवाल जवाब हैं, ठीक है। लेकिन लोग चाहते हैं कि आप दोनों एक ना हो। देखिए आप यहाँ देख रहे हो, ये साइलेंस चुप है, खामोश है, ऐसा नहीं कि मूड से डिस्टर्ब बहुत है, परेशान बहुत है, कंफ्यूज बहुत ज्यादा है, लेकिन कहीं ना कहीं कोई है जो इंटरफेयर कर रहा आप दोनों रिलेशनशिप में, ठीक है। कोई जेलस है, कोई ईर्ष्या करता है आपसे। आप देखो व्यूअर्स, यहाँ जो भी हो आप, आप गुस्से में बात करें या गुस्से से कुछ लिख दें या कुछ भी करें, लेकिन आपका जो सोल है ना वो बहुत खूबसूरत है। लेकिन गुस्सा अलग है, आप लिखते कुछ हो, बोलते कुछ हो। देखिए ये समझाना मेरा काम है, लेकिन मैं उतना नहीं डिस्टर्ब होंगी क्योंकि, क्योंकि देखो मेरा काम है आप लोग को गाइड करना, क्योंकि कभी-कभी आप तड़पते हो, रोते हो, आपके साथ ट्रिगर किया जाता है, धोखा जाता है, तो आत्मा रोता है, लेकिन आपको इसलिए तो मैं प्रॉपर गाइड करती हूँ। तो यहाँ पे ये गाइडेंस है, आप जो हो अपने आप को पहचानो, ठीक है? आप जो हो अपने आप को पहचानो, खुद के लिए भी न्याय मांगो, खुद के लिए भी जीना सीखो, ठीक है? आप अपने लीडरशिप की क्वालिटी को भी देखो, ठीक है? आप अपने सोल को पहचानो। देखिए, इस वक्त आपके पार्टनर करेंट सिचुएशन में वो आपकी तरफ़ बढ़ने की प्लानिंग कर रहे हैं। साइलेंस से चुप है, खामोश है, कंफ्यूज है, लेकिन ये आपकी तरफ़ बढ़ रहे हैं। रीयूनियन के चांसेस ज़रूर दिखाई दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पे साजिश चल रही है। कोई है जो इंटरफेयर करे आप दोनों के रिलेशनशिप में, और ये कहीं ना कहीं रिग्रेट की एनर्जी में किसी प्रकार का टावर आया हो या फिर आ सकता है इनके लाइफ में, लेकिन फिर भी प्रेयर प्रार्थना कीजिए कि इस टावर से आप बच सकें। फाइटिंग से बचिएगा, ठीक है? क्योंकि ये डिस्टर्ब है। अगर ये बात भी करते हैं, प्लान भी कर रहे हैं आपसे मिलने का, बात करने का, तो प्लीज़ बाबू मैं यहाँ कहूँगी, बातचीत होती है, कॉल मैसेज आता है, तो बाबू प्लीज़ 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 फाइट मत कीजिएगा, क्योंकि टावर की एनर्जी आई है, ठीक है? देखिए, अगर ब्लॉकेज रहता है तो बहुत सारे ऑब्स्टिकल आते हैं, ठीक है? तो थोड़ा अवेयर रहिएगा, थर्ड पार्टी से रिलेटेड बात नहीं करना है, कोई ऐसी वैसी बात नहीं करनी है, ये खुल कर बात करें, क्योंकि डिस्टर्ब में खुद प्लान कर रहे हैं, आप टेंशन मत लो। डिवाइनिंग टाइम पे आप लोग का मिलन और रियूनियन होगा परमानेंट, लेकिन इस वक्त ये द फुल की एनर्जी में आ रहे हैं, रियूनियन चाह रहे हैं, लेकिन इनकी प्लानिंग आपके साथ है, क्योंकि ये गाइडेंस ले रहे हैं और दो में से इन्हें एक को चुनना है, ठीक है? दो में से इन्हें एक को चुनना है और ये आपको चुनना चाहते हैं, ठीक है? और कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर के लाइफ में लीगल इशू भी चल रहा है जहां वो डिस्टर्ब हैं। अब ये लीगल इशू कैसे थर्ड पार्टी से रिलेटेड है, फाइनेंस से रिलेटेड है, प्रॉपर्टी से रिलेटेड है, या कोई इन्हें ट्रिगर कर रहा है, या इनको कोई धमकी दे रहा है, कोई आसपास के लोग हैं जो इनको मैनिपुलेट भी करें, लेकिन आपको अपने आप पर फोकस करना है। आप जहां स्ट्रांग रहोगे ये बंदा स्ट्रांग रहेगा, आप जहां आगे बढ़ोगे ये बंदा आपके पीछे आएंगे। ये मेल और फीमेल दोनों के लिए बात कर रही हूँ, बट आपको ये प्यार करते हैं, रियूनियन में आना चाहते हैं, लेकिन ये गिल्ट में है कि वो आपको खुशी क्यों नहीं दे पा रहे। लेकिन यहाँ रियूनियन होने जा रही है और सेलिब्रेशन आ रहा है, लेकिन करेंट सिचुएशन में ये मिस कर रहे हैं, डिस्टर्ब बहुत है, मेंटल स्ट्रेस बहुत है, इनको डिसीजन लेना है, उस डिसीजन में ये सिर्फ आपको चुनना चाहते हैं। तो ये पर्सन की एनर्जी जो भी है आपसे ये प्यार करते हैं व्यूअर्स जी, ठीक है? इसलिए गुस्सा नहीं, थोड़ा सा फाइटिंग से बचेगा, क्योंकि टावर आता है तो मैं डर जाती हूँ कि आप लोग का कोई <clears throat> प्रॉब्लम्स ना आए, इसलिए मैं पहले गाइड कर सकती हूँ। अगर जो वीडियो आप इग्नोर कर देते हो तो मैं कुछ कर नहीं सकती, क्योंकि हर वीडियो में आप लोग को गाइड कर देती हूँ, अवेयर रहिएगा, अवेयर रहिएगा, अवेयर रहिएगा। अभी भी कुछ भी अवेयर रहिएगा, ठीक है? क्योंकि ब्लॉकेज अभी भी है, क्योंकि डिस्टर्ब बहुत है। अगर ये बातचीत करते कॉल मैसेज आता है तो फिर साइलेंस रहे, कोई बात को ना बढ़ाएं, ठीक है? तो ये पर्सन आ रहे हैं, मिस कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, मिलना चाह रहे हैं, अपने सोल को ढूंढ रहे हैं, अपने काउंटर पार्ट को ढूंढ रहे हैं, इंटीग्रेशन भी है, द लवर्स की एनर्जी है। तो यहाँ पे रीयूनियन है, सेलिब्रेशन आ रहा है, तो बी पॉजिटिव, बी स्ट्रांग, ठीक है?
तो ये है आज की एनर्जी आपके पार्टनर की, उनके दिल में आपके लिए क्या है? मिसिंग एनर्जी है, प्यार है, रिग्रेट है, लेकिन यहाँ रीयूनियन भी है। The fool की एनर्जी, दो कार्ड आ गए, रीयूनियन, इंटीग्रेशन की एनर्जी आ गई, तो रीयूनियन होने वाली है, लेकिन अवेयर रहिएगा थोड़ा, ठीक है? गुस्सा पे कंट्रोल, क्योंकि उनके मूड अच्छे नहीं है। कोई सवाल जवाब ना करें, बात अगर करना है तो कीजिए, नहीं करना है तो चुप और खामोश रहिए, साइलेंस हो जाइए। मैं ये इतना ही गाइड करना चाहूंगी, ठीक है? आपके ऊपर बहुत लोग देखते हैं, जो गाइडेंस को फॉलो करेंगे तो कभी भी डिस्टर्ब नहीं होंगे। अगर डिस्टर्ब भी इंसान है, ब्लॉकेज है, तो खुद को बैलेंस कर लेंगे, ठीक है? तो चलिए व्यूवर्स, आपके तरफ सेलिब्रेशन रियूनियन होने वाली, आपके पार्टनर आपके तरफ बने, लेकिन मेरी गाइडेंस अवेयर रहिएगा, ठीक है? वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक कीजिए, और मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना हो तो मेरे ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कीजिए। ईमेल आईडी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है? और ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कीजिए, आपका अपना नाम, आप कहाँ से हो, अब्रॉड या इंडिया से हो, तो अपना डिटेल्स भी दीजिएगा। और पर्सनल रीडिंग के चार्जेस होते हैं, तो इतना याद रखिएगा कि अगर बुकिंग करना है तो पहले से आप कर सकते हो, और डिटेल्स अपना ईमेल आईडी पे दे दीजिएगा, ठीक है? तो ये है आपके पार्टनर की एनर्जी। तो खुश हो जाइए, अच्छे अच्छे गाने सुनिए जो पॉजिटिव वाइब्स मिलती है। देखिए जैसे कि गाना क्या हुआ, जैसे कि अब ये गाना आप जैसे गा रहे हो, ये दर्द भरा गाना है दुनिया में, जैसे आप उनको ढूंढ रहे, ये सोल आपके तरफ से ज़्यादा मैं देख पा रही, जितना वो डिस्टर्ब है आप भी अपने सोल को ढूंढ रहे हो। ये गाना मैंने राम तेरी गंगा में लिखा है ना, दुनिया में कोई तू ही मेरी मंजिल, तू ही सहारा, कुछ इसी तरह का गाना व्यूअर। तो ये आप गा रहे हो, तो ये भी वही डिस्टर्ब है, वही खोज। जब देखिए, जब तक आपका काउंटर पार्ट, आपका डिवाइन काउंटर पार्ट जब तक आपसे कनेक्ट नहीं करेगा, आप उन्हें माफ़ नहीं करोगे बाबू, तो कैसे मिलन होगा, ठीक है? लेकिन ब्लॉकेज की वजह से कुछ ना कुछ ऑब्स्टिकल आते हैं, इनको रिलीज करना सीखिए, let go करना सीखिए, ठीक है? तो चलिए, बहुत सारे व्यूअर्स आपके रीयूनियन हो रही है, आ रहे हैं, और पर्सनल रीडिंग लें तो मेरे ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कीजिए, ईमेल आईडी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है? अपना ध्यान रखिए, अवेयर रखिए, शांत रखिए, अच्छे अच्छे सॉन्ग सुनिए जो आपके पार्टनर की तरफ पॉजिटिविटी डालती है। रोमांटिक फीलिंग्स हुआ, हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन वाला हुआ, एकदम सैड सॉन्ग मत सुनिएगा, कभी मत सुनिएगा। वो तो चैनलिंग कभी आता है तो वो जैसे डिस्टर्ब है, अभी डिस्टर्ब है तो मुझे गाना होगा कि उसकी एनर्जी क्या कि आप पिक कर सको, लेकिन यहाँ पे एकदम से सैड सॉन्ग मत सुनिएगा। ऐसा रोमांटिक फीलिंग्स उनको फील कराइए, जैसे कि टेलीपैथी कैसे कनेक्ट करते हो, उसी तरह गाना सुनिए जो आपके प्यार को वो अनुभव कर सके, ठीक है? सैड सॉन्ग मत सुनिएगा, ठीक है? जब तक चैनलिंग सॉन्ग नहीं आता उनके तरफ से, जब तक मैं नहीं गाती हूँ वो कोई पुराना गाना, पुराना गाना सुनिए, सैड सॉन्ग मत सुनिएगा, ठीक है? जब तक मैं ना गाऊँ उस गाना को मत सुनिएगा। जब उनके तरफ से चैनलिंग होती है तभी मैं गाना गाती हूँ। अभी इस वक्त आपके तरफ से हो रही है ये राम तेरी गंगा मैं लिखी, मुझे वो गाना पूरा नहीं आ रहा, तू ही मेरी मंजिल, तू ही सहारा। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपने बहुत प्यार किया है, इनको दिलो जहाँ से सबसे ज़्यादा इनको प्यार किया है, इसलिए आपको गाना गा रहे हो, है ना? तो अगर वीडियो आपसे रेजोनेट होती है, वीडियो अच्छी लगती है, गाइडेंस अच्छी लगती है, तो प्लीज़ कमेंट में लिखिएगा। और दीदी क्यों इतना बोलती है? दीदी इसलिए इतना बोलती है कि दीदी एक टैरो कार्ड रीडर की तरह बात नहीं करती है, दीदी प्रॉपर ढंग से एक टीचर की तरह गाइड करती है, ताकि आप अपनी लाइफ को चेंज करें, अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट करें, लाइफ में खुशियाँ लाएं, सक्सेस लाएं, अवेयरनेस लाएं, नेम लाएं, फेम लाएं, क्योंकि वो कह रहे हैं, है ना। चलिए अपना अपना ध्यान रखिए, अवेयर रहिएगा, फाइटिंग से बचिएगा, ठीक है। कोई ट्रिगर ना करे आपको, डिस्टर्ब ना होए। मेरे गाइडेंस को देखिए, गाइडेंस का कार्ड है तो दीदी के गाइडेंस को फॉलो जरूर कीजिएगा। अपना ध्यान रखिएगा। God bless and thank you.